महाकाल सिवरात्री पुजा कमिटी ले आगामी अठाराफ परवरी को दिन हुने महासिवरात्री पुजा को लागी सम्पुर्णत तयारी गरी सकी कोछ जहार त्यस दिन भक्तहरुको अत्यादिक भीर हुने विशैला ध्यानमा राखेर कमिटी ले दिव्यंग, व्रिद्द, व्रिद्दा साथे बीरामिहरुका लागी दर्शनको अलगए वियावस्थागवरे को कमिटी ले बताएको छ यसपाली पुजा कमिटी ले महा सिवरात्री पुजा को अउसर मा एक लाख दिप्रज्वलन गरने पनी कारेक्रम बनाएको छ देखिन पुजा आरंबा हुन्छा, यग्य हावन शुरु हुन्च, व्यान साथ बजे बाबालाई भोग प्रशाद चड़ावा हुन्च, साथ पंद्र देखी प्रशाद भंडारा वितरन्च शुरु हुने छ, राद 9 बजे प्रथम आरती हुने छ, यचे बाबा को बाबा रुदरी अभिशेग गरने आमिले राहे कोछुम रहना, निव्पान्दर देखिन रुदरी अभिशेग शूरुभ हारा, हमले चाहिती से जीट्य आरति अनले शो एक तीस बजे देखिन रुद्री पाट का आरति पशी ब्रामन नाहित्या बिदाई जस्मा दार्जिलिंका प्रकेत कलाकार वजन मंदली अलु आरा बाबा को चरमा आरा बजन गनने कारिक्रम अलु छा तीन बजी तेस्री आरती हवनखुन्णमा उने चा पहला हो प्रेख मा होनु ट्या कि आत के डिक्षापझ आरता अरती हवन कुँणनमै होने चा, नौ वजे पाँचव आरती हवन कुणनमै होने चा त्याँचे हवनलादी चली रागाए नहीं तो राथी प्छी रात्री कालिन हवन आरंबा रात्रे 10 बजे देकिन मह अभिषे को तयारी गरी नेचा रे 11 बजी देकिन मह अभिषे को शुरूप प्रारम्ब हुने चा मध्य राथी 12 बजे पूर्णा आराथी साताई पूर्णा आवती गरेरा शमापन गरी चा आन्तमा भजन कारिक्रम को साथ मा, मायशीवरात्रिको समपुन कारिक्रम समाप्त गरीने चा तर बिजमा यस पाले आमीले अलिकती नया बाबा को चारण मा नया कारिक्रम रख चुन साथ बजी बाबा लाई एक लाख दीप प्रोजलन गरने कमिटीले तयरी गरेगा चा आपनो अनुसासन बद्धा भायारा स्वयक पूराई दिने आमी अनुरोट अक्रम दाछूं। विशेश यस अठारा तारिक को सिवरात्री महा सिवरात्री को कारेक्रम लाई। सफल पार्नाक लागे चाए। आमेले बक्ता जन अरलाई पनी पति अड़कुरोको सुविष्था प्रदान गरेगेचू। जसमा दर्शन गरने हुने विकलांग हरलाई। आमरा बॉलेंटियर्स अरुद्वारा उह अरलाई दर्शन गराई नेचा। जस्ते भी भी आईपीच हरलाई। पूर्ण ब्रिद्दा हरलाई। अब शीनियर सीटीजन चे बंदूना करती ता असी वर्ष पुगेगा अरुपल नेके तगडा होंचन। तेले गर्ण घ्रचे पूर्ण ब्रिद्द भीमारी हरलाई। आमी। शेवदल को तरफा बढ़ाचे आमी पमिट्री को तरफा बढ़ाचे वह हरलाई। आमीं दोसं गराउनेचुं। यह यह कारेक्रम लाइ सफल तूरेवन रहा भक्ताजन अरको शुबिष्टा को लागे आमिले सेवादल, अमरेक कमिनिटी का सेवादल जन्दै डेर्सो जाना, दुषो जाना सेवादल होंचा, वहां अरलाइ जगा जगामा आमिले खटायक होंचुंग, रहा सेकुरिटी आमिले अपाली ध्यान दिये कुछुंग, रहा अभिशेको सामागरी, कोशेई भक्ताजन अरले, दिना चाये रहा अपनी इच्छाप गर्ना चाये बने, जस्ते दूर, दई, फाल, घिव, बस्त्र, माला, बाबा रा मातला चड़ाउने विश्गरुंचे, तपायले पमिन बाक्ताजना लाई निवेदन गर्शुंग की बाबा को दर्शन गर्ना, कौमिटी ले दिये को निर्देश लाई पालन गरे रा, कौमिटी लाई स्वयोग पुराई जिने, रा विशेश्कुरियां चाये अमेले कीर देख्शुंग, बन्दा गिले अत्तमाई भेडवाड ह अलिकती दिष्टवेज अरुपनी होंचा, रा अलिकती अब मंदीर देखिन, तवर्श्टार देखिन, मंदीर समाख को लाम बयाटला है अलिकती द्यानमा रागदा खेरे चाये, अलिक समाई पनी लागचा, इनने मंदीर मा भेडवाड होंचा, तेले गर्दा खेरे चा, अमेल को अब यह वड़ा समय होंचा, उले उले रिशिमुनियाले भगान प्राप्तवादागार्दा बर्शों बर्शों तपास्या गरे भगान को आशिर्वात पाउंथे बने, आमी यज़ पाली मांकल बाबाबा को आशिर्वात लीना दुए-तीन गंटा धर्यादारन ग कमीटी का बाइस प्रेशिदेंट मिरा गुरंडी पहले नाधे अरे राकाद कुझे लिए अटारवार एक यहा ज रहे से वह जाने ना लेड़े लिए नुदिक्ति को तर्फबाता जाय पोले जाय महाकाल अनि यस कैनल आबाम्ड मासी बरत टुझाइजा संदि बार को दिन अ आपाद कोुक्राइब साकिनात पोस्तों कानों सांपों होस्तों प्राइब करें तक आप पर अगाले करने मृंचा करों पड़ते उन्चे लुगारू आई अनी लुगारू जालने कटी वड़ा तेस्टे हलके आभो कटी बेड़ भाड मा दूप गुमाव दाखेरी दूर गटनाउनी तेरे वड़ा संबाव नाम अँछा तेसले आमी कमिटि को पाराचा तापाला अनुरोद गर संकी दूप जाता नांवी नांति करना भागवान को धर्शन गर रजय दिनोश, ना लाइन में बस्ता ताप रहा हुद आकरेटा अनु शाषीत भायर बसे दिनोश अनु आनिमा अंहानी खामीटी को बटता तर्फ बाट यहीं अनुरोद गर्द शाओं साथ है माकल मंदिर पुजा कमीटी को तर्फ बाट है निस संपुन्य भक्तजन हरको बाट शाए के अपेक्सा रहे कर शाओ वाने ताप हर ले पानि संपुन्य कार्ज क्रम लाई येस महास्रीवरात्री परवा को पुज पाइब ड़ी परवा हाहर णी इंव भ॥ हीओ नहीं ब्रवा स्एका इन गर्षा थी दूरेति ने आंनी साथ है मिले को तर्फ बाट है ये राके को थामानिया मेडिकल टीम तौवन। खरभियो बागमाना बाबाबा में सेख प्राइब्जारिको प्रेस्ते सद्ग प्रेस्टने सेख निए भाईव्य। तो ग्राव मिली शेख प्रेस्तों आप लगामी अप्प्रेसियारिक प्राइट्से अग्रान ने बनाय। झाल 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 dubh, the learner's paradise just beside the National Highway 31 C adjacent to Binagiri Cintonment. A thoughtfully planned infrastructure keeping in mind the needs of children to provide them a perfect world-class learning environment, a building with four walls and tomorrow inside, lush green meaning campus spread over 10 plus acres where children can develop mentally as well as physically to meet the challenges of the world international sized playfields amphitheater auditorium and ample space for competitive learning smart classes for Elearning and excellent teaching faculty with scientific and modern skills. Special features swimming pool, basketball court, yoga, art and craft, music and dance classes to foster holistic development of your child. At Delhi Public School Doors we make children global thinkers as they get an opportunity for national and international exposure. Admissions are now open for Classes Nursery to 9 and Class 11 Science & Commerce At DPS, we offer quality education, a community commitment We seek, we strive, we soar Jai Hind Eyelid Crease Creation, Double Eyelid Surgery, Upper Eyelid Blufferoplasty या आप बोल सकते हैं Mongolian Eyelid Surgery या Asian Eyelid Blufferoplasty यह सब जो टर्म है, एक ही टर्म है आप Simply इसको बोल सकते हैं कि जो जो अपर Eyelid है उसमें अगर आपके क्रीज नहीं है तो हम लोग इस क्रीज को create कर सकते हैं इसी procedure को हम लोग Double Eyelid Surgery या Asian Eyelid Blufferoplasty बोलते हैं यह जनरली आप देखेंगे जो हमारे जो Mongolian faces हैं जैसे कि जो पहारों पर रहने वाले लोग आपने डाजलिंग और सिकीम और नेपाल के लोग हैं या इस नौर्थ इस इंडिया के लोग हैं उनके जो अपर आइलिट है उस पर क्रीज नहीं होता है तो मैं आपको आज बताना चाहता हूं एक बहुत ही सिंपल procedure है जिसके द्वारा के हम यह क्रीज क्रीज क्रेट करते हैं आपकी जो फेस है उसका जो ब्यूटी है उसको हम दो enhance कर सकते हैं अपको अपने कुछ रिजल्स के बारे में दिखाना चाहूंगा आप देख सकते हैं इसमें जो पहले का जो फेस है ग्रेस यह पहले का फेस है और यह बात का फेस है दोनों में आप देखेंगे जब शिर्फ उसे हमने किये तो आयलेट सर्जरी करने के बाद जो फेस का जो डॉलनेस या जो हैविनस दिखता है पहले वो खतम हो जाता है मिंस आप मोर यूथफूल और मोर यंग दिखना शु धन्य वरत